शिवार शिवाम शिवाम नमस्कार्थ आप सबका हमारे चैनल शीमद धूम रेमेडीज पर स्वागत है इस वीडियो में आपको यह बताने शाहर है कि यदि आप सपने में सफेद शिवलिंग देखते हैं तो उसका अर्थ क्या है? हम यभी बताएंगे कि यदि आप सपने में चावल चड़ाते हैं या जल चड़ाते हैं तो उसका अर्थ क्या होता है? देखिए अगर सपना देखने वाले महिला को सपने में सफेद शिवलिंग दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि उस गरवती इश्दे के गरव में रहा बच्चा एकदम स्वस्त है और अगामी दिनों में वो महिला एक ऐसे संतानों को जन्म देगी जो कि आने वाले समय में अपने माता पिता का नाम रोशन करेगा और धर्म के परचार प्रसार में भी उस बच्चे का महान योगदान होगा अगर गरव बती महिला सपने में सफेद शिवलिंग पर दूद चड़ाती हुई दिखती है जिसका मतलब है कि आगामी दिनों में उस महिला को अपने पती का खूब सारा प्यार मिलेगा इसके अलावा अगर एक अविवाहित लड़की अगर शिवलिंग पर दूद चड़ाती है तो अगामी समय में उसको मनपसंद चीवन साथी मिलेगा अब हमाते हैं कि यदि चावल चड़ाते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है शिवलिंग के उपर चावल चड़ाना यदि कोई शिवलिंग के उपर चावल चढ़ाती हुए देखता है तो इससे मान सम्मान बढ़ता है सपने में आप सफेद रंग के शिवलिंग पर दूद के साथ आप चावल के दाने भी समर्पित करते हैं तो इस सपना आपके लिए धन दौलत मान सम्मान को बढ़ावा देने वाला होता है शिवजी के शिवलिंग पर चावल के दाने चढ़ाने से शिवजी और अधिक परसंद होता है और यदि आप शिवलिंग पर एकदम पूरे चावल चढ़ाते हैं या कि बिना खंडित हुए चावल चढ़ाते हैं तभी उस सपने का फल आपको सकराथ बख मिलेगा नहीं तो इस सपने का फल नकराथ मिलेगा मैं यह भी बता दूँ कि काले जादू के प्रभाव को भी समाप्त करता है शिवलिंग यदि कोई ऐसी साधरन सी बीमारी हो गई हो जो एक छोटी सी गोली लेने मातर से ठीक हो जाती है आपने सब तरह की दावयां खा कर देख लिए फिर भी आपको आराम नहीं हुआ है तो जो असर होता है नेगटिव एनर्जी का वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है बुरी डेजर जो होती है वो समाप्त होता है यह दिए आप देखते हैं शिवलिंग पर शेसनाग है काला शेसनाग और उसे शिवलिंग को पूरी तरह से ढख लिया है तो इसका मतलब है कि आगामी दिनों में आपको आध्यात्मिक उनतिय की प्राप्ति होने वाली है और आपका तक्दीर जगने वाला है जिसे आपको आर शिवलिंग देखते हैं तो इसका अर्थ है कि आगामी दिनों में आपको एक ऐसी जिम्मेदारी मिलने वाली है जिसको निभाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन उस मुश्किल घड़ी को आपने छेल लिया तो उसके बाद आप बहुत खूब ठाट बाट से रहेंगे आप के पास अपार संपत्ति होगी बहुत लोग महा शिवरात्ति पर शिवलिंग देख लेते हैं तो शिवलिंग शिवरात्ति के रात में दिखाई पड़ जाए सपने में तो यह बहुत सुखद माना जाता है और यह सपना एहम होता है यह सपना आपके जीवन में सब चैनल पर स्वागत है आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे देशिए धन्यवत